नमस्कार, मैं हूं अंकित शर्मा और एक बार फिर हम आपके सामने हाजिर हुए हैं Char Dham की खबरों को लेकर। अगर मौसम की बात करें तो पिछले कुछ दिनों से उत्तराखंड में लगातार खास तौर पर पहाड़ी क्षेत्रों में मौसम खराब हो रहा था। अब मौसम साफ होना शुरू हो गया है। जैसा कि मेरे पीछे भी आप देख सकते हैं कि तेज़ धूप खिल रही है और यही हाल पहाड़ी क्षेत्रों का भी है कि अब मौसम साफ हो रहा है और यात्रा सुचारू रूप से चलने लगी है। Kedarnath की अगर हम बात करें तो तीन और चार को यात्रा अवरोध हो गई थी, क्योंकि लगातार बर्फ़ का जो था पहाड़ी क्षेत्रों में जो यात्रा का पड़ाव है वहाँ पर आना शुरू हो गया था, जिसकी वजह से यात्रा रूट जो था वो ब्लॉक हो गया था। इसके बाद जो प्रशासन ने कड़ी मशक्क़त करी और यात्रा को खुलवाया। इसके बाद यात्रियों का आने का सिलसिला जारी है और देखा जा रहा है कि यात्री काफ़ी भारी मात्रा में Char Dham दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं। यात्रियों में काफ़ी उत्साह है। बद्रीनाथ की अगर हम बात करें तो बद्रीनाथ में भी बर्फ़बारी के बाद अब मौसम खुलने लगा है। मैदानी क्षेत्रों में भी मौसम खुल रहा है। हालांकि मौसम विभाग के अनुमान की अगर हम बात करें तो 9 तारीख तक उत्तराखंड के कई क्षेत्रों में छुटपुट बारिश हो सकती है और 7 तारीख को पहाड़ी क्षेत्रों में गर्जना के साथ साथ ओलावृष्टि भी हो सकती है, जिसको लेकर 7 तारीख को येलो अलर्ट भी घोषित किया है। मौसम विभाग लगातार अपील कर रहा है कि यात्री जो पहाड़ी क्षेत्रों में जा रहे हैं गर्म कपड़े लेकर जाएं, अपने साथ दवाइयों को रखें, हेल्थ चेकअप ज़रूर करा लें और सुरक्षित स्थानों पर रहें। देखा जा रहा है कि यात्रा धीरे-धीरे सुचारू रूप से बढ़ने लगी है और बीच में जो यात्रा ब्लॉक हो गई थी क्योंकि मौसम खराब हो रहा था, अब मौसम साफ होने लगा है, लेकिन अभी भी सावधानी की ज़रूरत है। बिना सूचना प्राप्त किए पहाड़ी क्षेत्रों में यात्रा ना करें, ऐसा उत्तराखंड पुलिस भी कह रही है और मौसम विभाग भी कह रहा है। सोशल मीडिया पे तमाम जानकारियाँ उपलब्ध हैं, आप मौसम विभाग की जानकारियाँ सोशल मीडिया से भी ले सकते हैं। अगली मौसम की जानकारी के साथ हम फिर हाजिर होंगे, तब तक हमें इजाज़त दीजिए। नमस्कार।